सोलन में बने सरकारी रेंशटर में खाना बदोशों की कबजी हो चुके हैं ये खाना बदोश भी ना किसी पहचान पत्र के इन शेहरों में रह रहे हैं सोलन के माल रोट पर बने रेंसेटर पर भी खाना विदोशों का कब्जा है जहां पर ये आपस में लड़ती और गाली गलोज देती हुई नजर आ रहे हैं जिसकी वज़ेश शेहर का महाल खराब हो रहा है शेहर में रेंसेटर इसलिए बनाय जाते हैं ताकि ब्रिद लोग यहां आराम कर सकें और बारिश के समय लोग यहां पना ले सकें लेकिन यहां पर खाना विदोशों ने इतनी गंदगी डाली हुई है कि यहां बैठना तो दूर बद्बू के कारण गुजरना भी मुश्किल ह हो चुका है यह लोग कहां से आएं हैं और सोलन में क्या करना चाहते हैं यह शायद किसी को भी मालूम नहीं है यह किसी अपरादी घटना को असानी से अंजाम देकर भागने में काम्याब हो सकते हैं और फिर उसके बाद पुलिस के पास हाथ मलने के सिवाए कुछ नहीं जिकन करना भी अनिवारया होना चाहिए ताकि शेहर में बढ़ रही अपरादी घटनाओं पर अंकुष लग सके जब इस बारे में अतिक जीला पुलिस अधिक्षक शिप कुमार सर्मर से पूछा गया तो उन्होंने बताया कि मामले की संग्यान में आते ही उन्होंने पुल इसके लिए जो भी उचित कारवाई बनेगी कानूनी कारवाई वो इंडियो कोर्स आफ टाइंग की जाएगी उसके लिए जो स्टेक होल्डर्स हैं जैसे चो सोलन है और आई सी पीपी सिटी चौकी हमारे उनको दिशाने देश दिये गए